Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी? जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पर आपको लेसन प्लान्स और असाइनमेंट फाइल्स प्रोवाइड कराई जा रही हैं, है ना। जितना अरेंज हो पाता है, आ, पूरी कोशिश रहती है कि आपकी मदद की जा सके। और साथ ही आपको Previous Year पेपर भी जैसे सेकंड ईयर के अपलोड किए गए थे, वैसे ही B.Ed 1st year का भी 2019 के चारों पेपर अपलोड किए गए, CC 1 2 3 4। और आज हम देखने वाले हैं 2018 के चारों पेपर CC 1 2 3 एंड 4। ठीक है, पहले इंग्लिश लैंग्वेज में है, उसके बाद फिर हिंदी कन्वर्जन है इसका, सभी चारों पेपरों का। ठीक है, तो देख लेते हैं। पैटर्न पूरा का पूरा वही है कि पेपर 3 घंटे का रहने वाला है। ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स आपके 80 होंगे, 3 सेक्शन होंगे, डिस्क्रिप्टिव मतलब विस्तृत उत्तरीय प्रश्न, फिर शॉर्ट क्वेश्चन आंसर लघु उत्तरीय, और वेरी शॉर्ट मतलब अति लघु। अति लघु में आप जानते हैं कि प्रश्न कैसे भी आ सकते हैं, प्रश्नोत्तर के फॉर्म में आ सकता है प्रश्न, ट्रू फॉल्स आ सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स आ सकता है और मैचिंग भी आ सकता है। ठीक है, तो देख लेते हैं हम कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो देखिए सेक्शन ए में डिस्क्रिप्टिव आंसर टाइप क्वेश्चन में सबसे पहले हायर सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में पूछा है कि कोई एक, उसकी एक प्रॉब्लम बताइए और उसको सॉल्व करने का कोई सजेशन दीजिए आपके अकॉर्डिंग। और इसी में हायर सेकेंडरी एजुकेशन से ही एक और क्वेश्चन पूछा है कि उससे आप क्या समझते हैं, उसकी डेवलपमेंट और ऑब्जेक्टिव्स बताने हैं। ठीक है, वैसे ही इसी पैटर्न पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनाया गया है हायर एजुकेशन लेवल के लिए कि क्या प्रॉब्लम है, है ना, कोई एक प्रॉब्लम बतानी है और उसका सॉल्व करने के लिए कोई एक सजेशन देना है। और साथ में और में जो इसमें दिया गया है हायर एजुकेशन से आप क्या समझते हो, है ना, what do understand by higher education और इसकी डेवलपमेंट और ऑब्जेक्टिव्स को आपको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, अब जैसे सभी में और दिया हुआ है तो तीनों आपको क्वेश्चंस करने हैं ना, 1 2 3 चॉइस में दिया हुआ है तो कोई भी एक कर सकते हैं। तो इस तरीके से 3 क्वेश्चन 16 मार्क्स के हैं हर एक क्वेश्चन, और ये सेक्शन 48 का हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन जिसमें प्रोफेशनल एजुकेशन के बारे में बात की गई है, सेम पैटर्न पर कि कोई एक प्रॉब्लम बताइए और उसको सॉल्व करने का सजेशन दीजिए। फिर उससे आप क्या समझते हैं, है ना, understand what do you understand by professional education और उसके डेवलपमेंट एंड ऑब्जेक्टिव्स एक्सप्लेन कीजिए। इसके बाद में short question, short question answers हैं सेक्शन बी में, जिसमें 8 क्वेश्चंस इसमें हैं और 4 आपको करने हैं। हर एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का है और ये सेक्शन 16 मार्क्स का हो जाता है। इसमें सबसे पहले नेशनल ओपन स्कूल के बारे में पूछा गया है, फिर Indian Council of Social Science Research के बारे में, फिर District Institute for Education and Training, इसके बाद यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी, इसके बारे में पूछा गया है, इसकी क्या नीड है, है ना। इसके बाद सेमेस्टर सिस्टम के बारे में आपको शॉर्ट नोट लिखने को बोला गया, इंटीग्रेटेड एजुकेशन सिस्टम, इसके फीचर्स बताने हैं, फिर टीचर एजुकेशन के एम्स बताने हैं और मुस्लिम पीरियड में जो एजुकेशन सिस्टम था उसके कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है, ठीक है। अब इसी को आगे फिर वेरी शॉर्ट दिया गया है। सेक्शन सी जिसमें टेन क्वेश्चन हैं, कोई एट करने हैं, हर एक क्वेश्चन टू मार्क्स है और ये भी सेक्शन आपका सिक्सटीन मार्क्स का हो जाता है। देखिए सबसे पहले जो टॉपिक आया है आपका सर्व शिक्षा अभियान से आया है। देखिए आपके लास्ट यूनिट में आई थिंक ये topics Sarva Shiksha Abhiyan, operation black board, ठीक है ना, मिड डे मील है, ठीक है, कस्तूरबा गांधी ये योजना है, तो ये सभी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आपकी, ये तो करनी है आपको। ओके, तो देखिए नेक्स्ट आपका ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड आ गया है, फिर मुदालियर कमीशन, ये कमीशंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं, कमीशन ज़रूर कीजिए, कोठारी कमीशन है, मुदालियर है, ठीक है, इनसे शॉर्ट में भी और लॉन्ग में भी बन जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है। शॉर्ट में तो है ही, आप शॉर्ट वेरी शॉर्ट में देखेंगे यहाँ पर। फिर एन ई टी और एस सी टी की फुल फॉर्म पूछी है, ये देखिए अब आपके फिल इन द ब्लैंक्स में आ गया कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कब आई थी और उसको मॉडिफाइड कब किया गया था, ठीक है, न्यू। इसके बाद में अभी न्यू में मतलब 2020 वाली नहीं, उससे पहले वाली की बात कर रहे हैं यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट आपका है यहाँ पर प्रॉब्लम बतानी है प्राइमरी एजुकेशन लेवल पे कौन कौन सी प्रॉब्लम्स होती हैं। इसके बाद हायर एजुकेशन लेवल पर सर्विस टीचर्स के लिए जो मेथड्स बताए, इसमें मेथड्स एक्सप्लेन किए गए हैं कि वर्कशॉप और इसके अलावा और कौन से मेथड होते हैं वो बताने हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ जाता है मैचिंग, तो मैचिंग देख रहे हैं आप, कमीशंस आ गए यहाँ पर आपके, ठीक है। मुदालियर कमीशन कौन सा है इन चारों में से, है ना, आपको मिल आ, मैच करना है। Kothari commission, Sadler and Radhakrishnan, सभी इंपॉर्टेंट हैं। फिर यहाँ ट्रू फॉल्स पूछ लिए गए हैं, ओके। इसका हिंदी देख लेते हैं, तो हिंदी में आपको विस्तृत उत्तरीय प्रश्न देख रहे हैं, उच्चतर माध्यमिक विद्या माध्यमिक शिक्षा से एक समस्या और समाधान पूछा है, फिर उससे आप क्या समझते हैं और उसके विकास उद्देश्य की व्याख्या करनी है। फिर ऐसे ही उच्च शिक्षा स्तर के लिए यही प्रश्न और व्यावसायिक शिक्षा के लिए भी इसी प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। फिर लघु में वैसे ही आठ प्रश्न हैं, चार आपको उत्तर देने हैं, तो ये हिंदी में लिखा हुआ है, आप पढ़ लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका अति लघु दस प्रश्न हैं, कोई आठ करने हैं, तो जो आपने इंग्लिश में देखा उसी का ट्रांसलेशन है, जो हिंदी वाले लर्नर्स हैं वो ये देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका है philosophical and sociological perspectives of education, ये भी सेम पैटर्न वैसा ही है पूरे पेपर का, एटी मार्क्स का ही पेपर है। तो लॉन्ग डिस्क्रिप्टिव आंसर क्वेश्चंस देखेंगे। सबसे पहले नॉलेज पूछा गया है कि what is knowledge, what are the different forms of knowledge, explain करना है। इसके बाद what do you understand by realism in education, इन दोनों में से कोई एक करना है, ठीक है। फिर Gijubhai, who was Gijubhai, evaluate, evaluate the educational ideas of Gijubhai, और चॉइस में दिया गया है what is meant by individual and social aims of education, which of these two aims should have priority in present democratic India and why. Okay, फिर ऐसे ही थर्ड वाला आपको करना है, इसमें से कोई एक, तो एक कोटेशन दी हुई है, पूछ इसको डिस्कस करने के लिए पूछा गया है, ठीक है, कि national integration can not be built by brick और मोटा और with chisel and hammer, it has to grow silently in the minds and hearts of men, and the process by which it could be achieved by education. Okay, फिर चॉइस में दिया है discuss the philosophy of life and educational philosophy of Dewey, John Dewey, इनके बारे में, आ, इनके जो फिलोसफी है लाइफ की और एजुकेशन वो आपसे पूछी गई है। What do you know about Dewey's experimental school, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं, आप पढ़ लेंगे इनको भी। ओके, आठ हैं और कोई भी चार आपको करने हैं। नेक्स्ट आपका वेरी शॉर्ट, इसमें भी सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। किंडरगार्टन मेथड, ठीक है, ऐसी एक और भी मेथड है यहाँ पे, project method, project method Kilpatrick ने दिया था, है ना। नेक्स्ट आपका हिंदी कन्वर्जन इसका ये आ जाता है। ज्ञान क्या है, इसके प्रकार, फिर शिक्षा में यथार्थवाद से क्या आशय है, ठीक है, इसके उद्देश्य, शिक्षण विधि, पाठ्यक्रम, फिर गिजू भाई कौन थे, उनके शैक्षिक विचार, इसके बाद व्यक्तिगत सामाजिक उद्देश्य से क्या अभिप्राय है, ठीक है, ये आप पढ़ लेंगे। लघु उत्तरीय में आठ प्रश्न दिए गए हैं और कोई चार करने हैं, ठीक। नेक्स्ट आपका ऐसी अति लघु दस प्रश्न दिए गए हैं और कोई आठ करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं तो आपका है आप next growing up as a learner. तो देखिए ये क्वेश्चन पेपर ही है, तो यहाँ पर अलग अलग नहीं, एक साथ देखने को मिल जाएगा आपको। तो पहला सेक्शन जिसमें हमारे तीन प्रश्न हैं, पहला है शिक्षा मनोविज्ञान एजुकेशनल साइकोलॉजी के बारे में पूछा गया है, ठीक है। फिर गिफ्टेड चिल्ड्रन के बारे में आपसे पूछा गया है, प्रतिभाशाली बालक कौन होते हैं, इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं और ऐसे बालकों की शिक्षा के लिए कैसी व्यवस्था की जाए, दोनों में से कोई एक करना है, ठीक है। फिर एडोलेसेंस से आया है क्वेश्चन, संवेगात्मक परिवर्तनों से उत्पन्न किशोरावस्था की समस्याओं की विवेचना कीजिए। और चॉइस में है स्किनर के क्रिया प्रसूत सिद्धांत, बड़े इंपॉर्टेंट हैं ये, ठीक है, थ्योरीज स्किनर की, ठीक है, पावलोव की, ये इसमें ज़रूर कर लेनी है जितनी भी थ्योरीज दी गई हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका है मेंटल हेल्थ से आप क्या समझते हैं और विद्यार्थियों के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम बनाए रखने में अध्यापक की क्या भूमिका है। चॉइस में दी है इंटेलिजेंस, तो इंटेलिजेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है, थ्योरीज इंटेलिजेंस की बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लॉन्ग में नहीं तो शॉर्ट में, वेरी शॉर्ट में आ जाएंगी, ठीक है, ट्रू फॉल्स में आ जाएंगी। तो ये पढ़ लेनी है आपको कि यहाँ बुद्धि शब्द को परिभाषित करना है इस प्रश्न में और बुद्धि संबंधी किन्हीं दो सिद्धांतों का संक्षिप्त विवरण करना है, ठीक। नेक्स्ट आपका अति लघु, सॉरी लघु आ जाते हैं, आठ प्रश्न दिए होंगे और उसमें से चार करने हैं। बालक के भावात्मक विकास में शिक्षक की भूमिका, पावलोव की अधिगम सिद्धांत, ठीक है, देखिए आ गया ना पावलोव की थ्योरी। इसके बाद मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के तरीके, फिर व्यक्तिगत भिन्नताओं के प्रकार, कुसमायोजन का अर्थ, बुद्धि परीक्षणों के प्रकार, व्यक्तिगत के व्यक्तित्व के शील गुण का अर्थ। अब देखिए हाँ, ये ट्रेट्स, ट्रेट्स भी इंपॉर्टेंट है, ओके। नेक्स्ट आपका अपराधी बालक, अति लघु में दस प्रश्न हैं, कोई आठ करने हैं आपको। तो पिछड़े बालक की दो विशेषताएं पूछी गई हैं, पुनर्बलन के प्रकार पूछे हैं, बुद्धि लब्धि का सूत्र आसान है, थार्नडाइक के अधिगम सिद्धांत, ओके, व्यक्तिगत भिन्नताओं के दो कारण, बालक के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले दो कारक, बालक के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले दो कारक, बुद्धि परीक्षणों के प्रकार, सृजनात्मकता के दो परीक्षणों के नाम और है रक्षा युक्ति का अर्थ, डिफेंस मैकेनिज्म। लास्ट आपका पेपर CC 4 जो कि है teacher teaching and technology, same वही पैटर्न, पहले डिस्क्रिप्टिव आंसर्स क्वेश्चन आंसर्स आ जाएंगे। तो सबसे पहले पूछा गया है आपका प्रोग्राम प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शंस के बारे में पूछा है। प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन बड़े ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बिल्कुल करने हैं। फिर लेवल्स ऑफ टीचिंग अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका टीचिंग एड्स, ये भी अच्छा है। अथवा मैं आपको क्या दिया है, how many steps are involve in the process of management of teaching and learning, discuss planning and organisation steps of it in detail. देखिए पहला वाला ज़्यादा अच्छा है, आप आसानी से कर पाएंगे, टीचिंग एड्स, है ना। आगे आपसे पूछा गया है write the concept, process, merits and demerits of discovery and project strategies of teaching in detail, and explain करवाया है चॉइस में, explain stimulus variation and black board writing teaching skills. अब देखिए आपने जो माइक्रो टीचिंग स्किल्स की थी आपको समझाई गई थी ना, उसकी भी वीडियोस आपको प्रोवाइड कराई गई थी, है ना, फाइल की। वैसे ही आपको बुक में भी आपको देखने को मिलेगा कि स्किल्स को डिस्क्राइब किया हुआ है, ठीक है। और कहा गया कि and prepare a micro lesson plan on any one of them and any topic of your own choice. अब देखिए stimulus variation and black board writing skill आपने अगर ढंग से समझी हो तो उसका एक टॉपिक लेकर आप माइक्रो लेसन प्लान बना सकते हैं। और यहाँ पे बड़ी अच्छी चॉइस दी गई है कि आपको एक तो इसको एक्सप्लेन करना है, साथ ही इन दोनों में से कोई एक, या तो स्टिमुलस वेरिएशन का माइक्रो लेसन प्लान बनाइए या ब्लैक बोर्ड राइटिंग स्किल का, ठीक है, आसान है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स दिया है, इसमें एट हैं, फोर करने हैं। तो पहले दिया है आपको relevance of technology in education, teacher autonomy, action research, lecture strategy of teaching, controlling step of management of teaching and learning, concept of hardware and software, phases of teaching and Edgar Dale's cone of experience. ये इंपॉर्टेंट है, ये एडगर डेल, ठीक है। फिर आगे वेरी शॉर्ट में टेन क्वेश्चंस हैं, कोई एट करने हैं तो देख लेते हैं। प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन फिर से आ गया, ठीक है। प्रोजेक्टिव टेक्निक्स हैं, लैंग्वेज लेबोरेटरी का यूज़ पूछा है, ओ ई आर के बारे में पूछा है, यू जी सी की ड्यूटीज़ पूछी हैं, ठीक है। फिर आपके यू जी सी से पहले भी क्वेश्चन आया हुआ है, लॉन्ग में आया आ, आ रखा है, आपने देखा ऊपर। इसके बाद में आगे आपको दिया है strategies for professional development of teacher. Next आपके ग्रुप वर्क स्ट्रेटजी की फोर कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी है, कंपोनेंट्स पूछे गए हैं रेनफोर्समेंट स्किल ऑफ टीचिंग का, ठीक है। फिर से आपको देखिए माइक्रो टीचिंग में से आ गया एक पॉइंट, रेनफोर्समेंट स्किल करी है, है ना। Multi sensory multi sensory teaching, और फिर पूछे हैं यूज सी ए आई का। अब हिंदी में आपको दिया गया है तो आप ये भी पढ़ लेंगे, है ना। हिंदी में जो देखना चाहते हैं वो यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट आपके लघु पूछे हैं तो आठ प्रश्न दिए हैं, कोई चार करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ जाता है अति लघु, दस प्रश्न जिनमें से कोई आठ करने हैं, ठीक। और I hope आपको ये हेल्प करेगा। कोई भी क्वेरी है तो आप पूछ सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.